साथियों, Python में हम सीख रहे हैं लूप और आज हम लूप को नेस्टेड बनाएंगे। जैसे इफ स्टेटमेंट हमने सीखी थी और इफ को हमने नेस्टेड बनाया था, इसी प्रकार हम लूप को भी नेस्टेड बनाएंगे। नेस्टेड कैसे होता है? यदि हम लूप के अंदर एक और लूप चलाएं तो उसको बोलते हैं nested loop. Nested loop को हम कैसे लगाएंगे, क्या काम करता है, क्यों लगाएंगे इसको, ये जानेंगे प्रैक्टिकली इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो यहाँ पे हम आपको दोनों तरीके से बताएंगे, हम फॉर को भी नेस्टेड बनाएंगे और वाइल को भी नेस्टेड बनाएंगे। तो पहले समझ ले कि nested loop कैसे लगाते हैं और ये कैसे काम करता है। मान लीजिए हमने कोई पैटर्न प्रिंट कराना है, हमने इस प्रकार से स्टार, फिर दो स्टार, फिर तीन स्टार, फिर चार स्टार, या फिर हमने प्रिंट कराना है one, one two, one two three, one two three four, या हमने कुछ इस तरह का पैटर्न प्रिंट कराना है, या हमने इस प्रकार का पैटर्न प्रिंट कराना है, तब हम nested loop का यूज़ करते हैं। तो nested loop से हम इस प्रकार के पैटर्न कैसे बनाएंगे, तो ये जानने से पहले हम ये जानते हैं कि हम लूप लगाते कैसे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे करते हैं वाइल लूप का। मैं करता हूँ i equal to one, मैंने i की वैल्यू ली, यहाँ पे लिखा मैंने वाइल, और वाइल को मैंने कर दिया i less than four. हमारा एक लूप चल गया। अब लूप के अंदर यदि हम एक और लूप लगाते हैं तो उसको बोलते हैं नेस्टेड। हम इसको नेस्टेड बनाते हैं, उसके लिए मैं करता हूँ एक और j equal to one, और यहाँ पे करेंगे while j less than four, इसको भी मैं लेस देन फोर ले लेता हूँ, और कराएंगे प्रिंट, मैं j को प्रिंट कराता हूँ। अब j equal to j plus one, और पहले वाला लूप भी हमारा एक इंक्रीज होगा तो हम कर देंगे i equal to i plus one. इसको हम थोड़ा सा इंडेंटेशन कम करके रखेंगे क्योंकि ये यहाँ इस लूप का हिस्सा है। अब यदि हम इसको रन करते हैं तो क्या प्रिंट होना चाहिए हमारे पास, ये कैसे काम करेगा, देखो सबसे पहले समझाता हूँ। हमने i की वैल्यू वन रखी है और ये वाइल चलेगा लेस देन फोर, तो यहाँ पे i हमारा वन है जो कि चार से कम है, तो लूप रन करेगा, आगे जाएगा, आगे इसको j की वैल्यू मिल रही है और दूसरा लूप मिल रहा है, फिर ये लूप रन होगा। अब इसके बाद ये j की वैल्यू वन है, ये भी चार से कम है, तो ये रन करेगा और प्रिंट होगा j। तो यहाँ पे j के अंदर वन मिल रहा है इसलिए वन प्रिंट हो गया। फिर आगे गया, आगे j की वैल्यू हमारी एक और जुड़ गई, इंक्रीज होगी, j की वैल्यू दो हो गई। यह वापस जाएगा इस लूप के पास, यहाँ पे चेक करेगा क्या दो चार से कम है, बिल्कुल कम है, तो फिर से चलेगा, प्रिंट होगा j, वैल्यू आ गई टू।
फिर आगे गया, जे की value J plus one three हो गई, वापस गया चेक किया थ्री फोर से कम है, फिर से लूप रन होगा और जे की वैल्यू प्रिंट होगी थ्री। फिर आगे गया, जे की value J plus one four हो गई, वापस गया चेक करा क्या फोर फोर से कम नहीं है, तो लूप यहाँ से टर्मिनेट हो जाएगा। जैसे टर्मिनेट होगा ये वापस यहाँ पे पहुँचेगा आई के पास, आई की value I plus one two हो गई, वापस अब ये पहले लूप के पास जाएगा, यहाँ पे चेक करेगा टू हमारा फोर से कम है, आई कम है, तो ये लूप फिर रन करेगा। ये लूप चलेगा तो आगे इसको फिर दूसरा लूप मिलेगा। ये लूप उसी सीक्वेंस में फिर से कंप्लीट होगा और जब ये टर्मिनेट होगा तो वापस फिर से पहले लूप पे जाएगा और इसकी वैल्यू इंक्रीज करके फिर यहाँ पे चेक करेगा। तो कहने का मतलब ये है कि यदि हमने लूप के अंदर लूप लगाया है तो जो सेकंड लूप है पहले वो रन करेगा, वो टर्मिनेट होने के बाद फिर पहले वाला रन करेगा। तो यहाँ पे हमारा आउटपुट आना चाहिए three time one two three one two three one two three, है ना। इसको रन करते हैं, मैं करता हूँ शिफ्ट के साथ एफ टेन, तो यहाँ पे देखें आउटपुट हमको मिल रहा है one two three one two three one two three, है ना, क्योंकि सिर्फ हमने प्रिंट जे को कराया है, आई को नहीं कराया है। आई को भी प्रिंट कराएंगे तो क्या रिजल्ट आएगा हमारे पास, क्या प्रिंट होगा हमारे पास one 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 two one three two one two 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 three, है ना, क्योंकि वो तीन बार चल रहा है, वो भी यहाँ पे फिक्स हो गया। एक बार चला वन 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 आएगा, फिर दूसरा चला दूसरी बार टू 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 आएगा और तीसरी बार थ्री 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 आएगा। यही आना चाहिए। हम इसको करते हैं यहाँ पे, मैं करता हूँ आई कोमा जे और करता हूँ शिफ्ट के साथ एफ टेन। देखो अब हमारा वो लूप भी तीन बार चल रहा है और ये भी हमारा तीन तीन बार तीन बार चल रहा है। तो पहले सेकंड वाला लूप हमारा कंप्लीट होगा, उसके बाद फिर पहले वाला लूप चलेगा। फॉर लूप के ऊपर भी लगा के देखते हैं। मैं यहाँ से इनको हटाता हूँ और यहाँ पे करता हूँ मैं फोर एक्स इन रेंज, मैं कर देता हूँ रेंज के अंदर, इसमें भी फोर ले लेता हूँ क्योंकि काफ़ी लंबी सीरीज चली जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी। और यहाँ पे मैं एक और लूप लेता हूँ, लूप के अंदर loop for Y in range, और इसके अंदर मैं फोर, इसमें भी फोर डाल देता हूँ, ठीक है। और इसको कराते हैं हम प्रिंट। हम किसको प्रिंट कराएं, एक्स को कराएं या वाई को कराएं, जिसको भी कराएंगे रिजल्ट हमारे पास इसी प्रकार का आने वाला है। ये रेंज फोर टाइम चलेगा लूप यहाँ पे, है ना, फोर टाइम चलेगा तो ये जीरो से चलेगा, जीरो वन टू थ्री, इसमें भी फिर से जीरो वन टू थ्री। तो पहले तो हम वाई को प्रिंट कराते हैं, यहाँ पे करता हूँ मैं वाई और करता हूँ एफ टेन। तो देखो यहाँ पे नेम एरर आ गई सेंटेक्स की, रेंज की हमारे पास देखो आर ए एन दोनों जगह हमने गड़बड़ कर रखी है, आर ए एन जी ई और यहाँ भी हम करेंगे आर ए एन जी ई, ठीक है। अब करते हैं शिफ्ट के साथ एफ टेन इसको, तो ये देखो यहाँ पे क्या रन कर रहा है, जीरो से थ्री फोर टाइम चला, फिर से जीरो से थ्री फोर टाइम चला, फिर से जीरो से थ्री और फिर जीरो से थ्री, यानी कि फोर टाइम ये चलेगा और फिर फोर टाइम ही ये चलेगा।
मैं दोनों को प्रिंट कराता हूँ, एक्स और वाई को। यहाँ पे करता हूँ मैं एक्स कोमा वाई, शिफ्ट के साथ एफ टेन प्रिंट करेंगे तो देखो उसी प्रकार का रिजल्ट हमारे पास आ रहा है। ये फोर टाइम चल रहा है, जब ये फोर टाइम कंप्लीट हो जाएगा तो फिर पहले वाला चलेगा, फिर ये फोर टाइम चलेगा, फिर कंप्लीट होते ही फिर पहले वाला चलेगा तीसरी बार, और फिर ये फोर टाइम चलेगा। एक एग्जाम्पल और समझते हैं इसका। इधर आते हैं हम थोड़ा सा नीचे और यहाँ पे मैं करता हूँ, एक तो लेता हूँ मैं टेस्ट, टेस्ट के अंदर हम लिस्ट में डाल देते हैं भाई बिग, एक तो मैंने डाल दिया बिग का, एक मैं डाल देता हूँ स्वीट और एक मैं डाल देता हूँ टेस्टी। ठीक है, दूसरा हम लेते हैं फ्रूट, फ्रूट के अंदर भी हम एक लिस्ट ले लेते हैं, उसके अंदर मैं बनाता हूँ लिस्ट के अंदर बनाना, और सेकंड के अंदर बना देते हैं हम एप्पल, और एक और ले लेते हैं ऑरेंज। ठीक है, तीन ही बार इसको चलाएंगे, इसमें लिस्ट लिए तीन तीन आइटम डले हैं तो तीन तीन बार चलेगा। एक्स के अंदर हमने एक्स इन रेंज लिया है, लेकिन इस बार रेंज नहीं लेंगे, हमने वेरिएबल लिए हैं तो वेरिएबल का नाम डाल देते हैं टेस्ट, और इस वेरिएबल का हम नाम डाल देते हैं फ्रूट। अब हमने प्रिंट कराना है एक्स को और वाई को, दोनों को ही प्रिंट कराना है। तो ज़रा सा सोचिए वीडियो को पॉज करके कि क्या प्रिंट होना चाहिए यहाँ पे। बिल्कुल सही, पहले तो प्रिंट होगा हमारा पहला लूप, यहाँ पे आएगा बिग, फिर दूसरा लूप रन होगा उसका आएगा बनाना, यानी कि बिग बनाना, फिर, फिर से दूसरा ही चलेगा तो बिग एप्पल, फिर दूसरा ही चलेगा बिग ऑरेंज। जैसे ही लूप टर्मिनेट होगा पहले पे जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा दूसरा स्वीट, फिर आएगा sweet banana, sweet apple, sweet orange, फिर से टर्मिनेट होगा फिर पहले पे जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा tasty banana, tasty apple, tasty orange. Right, run करके देखते हैं, करता हूँ शिफ्ट के साथ एफ टेन, तो यहाँ पे देखिए जो हमने बताया था उसी प्रकार का रिजल्ट आ रहा है आपके पास। तो इस प्रकार से काम करता है nested Loop, और इस nested Loop से हम एक अच्छे अच्छे पैटर्न किस प्रकार तैयार करेंगे वो हम आपको बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में।
तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर से मिलेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट्स में बताएं। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं अपने चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।